प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज मैं आपको शुक्र से चौथे और दसवें भाव की विशेष कुछ जानकारी आपको देने वाला हूं। शुक्र जहां बैठा है वहां से चार घर आगे और दस घर आगे जिस तरह की ग्रह अवस्था बनी होगी, जिस तरह का प्रभाव बना होगा, वो बताएगा आपके जीवन में एक सफलता और साथ ही साथ आपके जीवन में सुखों की स्थिति को। आप जानते हैं कि शुक्र को सुखों का नैसर्गिक कारक ग्रह कहा गया है। कुंडली के चतुर्थ भाव में इसको दिग्बल प्राप्त होता है। भोग विलास, सुख सुविधा और ऐश्वर्य का शुक्र कारक होता है। ऐसी अवस्था में जब हमें विचार करना हो कि व्यक्ति को सुख किस प्रकार से मिलेंगे, कितने मिलेंगे, तो उसके लिए हमें शुक्र से चौथे भाव का विचार भी करना चाहिए और यही बात किसी भाव पर भी लागू करनी चाहिए। जैसे शुक्र जिस भी भाव में है, आप ये देखिए कि शुक्र से दस घर आगे कौन सा भाव आता है। जो भी दस घर आगे भाव आएगा, उस भाव के जो शुभ परिणाम है वो देने का काम ये शुक्र ही करेगा। लेकिन इसमें एक शर्त है कि शुक्र बलवान होना चाहिए। किस प्रकार, मैं एक एक करके आपको बताता हूं। सबसे पहले ये देखिए कि शुक्र आपका जहां बैठा है उससे चार घर आगे क्या स्थिति बनी हुई है। शुक्र से गिनती करना प्रारंभ करें और चार घर आगे देखिए कि वहां पर कौन सा भाव है, कौन सी राशि है, कौन से ग्रह वहां पर बैठे हुए हैं। अगर आपकी कुंडली में कोई ग्रह नहीं बैठा तो अगर वहां की स्थिति देखिए, किस ग्रहों की दृष्टि आती है, किस तरह का वहां पर प्रभाव है। क्योंकि आप एक बात समझिए कि शुक्र से चार घर आगे जिस तरह का ग्रह अवस्था बनी होगी, जिस तरह के ग्रह बैठे होंगे, वो ग्रह आपके अगर बलवान हुए तो आपको सुख देने का काम करेंगे। आपको आंतरिक रूप से लगेगा कि मुझे सुख मिला। लेकिन अगर वो ग्रह वहां पर पीड़ित हुआ तो वो ग्रह ही आपके सुखों में बाधा देने का आपको काम करेगा। कैसे? जैसे मान लीजिए कि आपका शुक्र कुंडली के किसी भाव में भी बैठा हुआ है, उससे चार घर आगे आपने देखा कि वहां पर मंगल बैठा हुआ है। अब मंगल आप जानते हैं किस चीजों का कारक है? मंगल ऊर्जा का, एनर्जी का, छोटे भाई का, पराक्रम का, ये सब कारकों में मंगल आता है। अब आप एक बात देखिए, अगर यहां मंगल मजबूत हुआ तो आपको छोटे भाई से अच्छा सुख मिले या वो आपको अच्छा सपोर्ट करे, सुखों में आपके वृद्धि करने का काम करे, जमीन आदि से आपको अच्छा सुख मिले, कोई हेवी वर्क आप करे या थोड़ा पराक्रम आप करे तो उससे आपको सुख मिल जाए।
तो ये बातें मंगल में आ जाएँगी। लेकिन यही मंगल अगर पीड़ित हुआ या लग्न में नहीं लेकिन नवमांश में पीड़ित हुआ या नीच राशि में कमजोर हुआ किसी प्रकार से, तो क्या देख पाएँगे आप? ये देख पाएँगे ये मंगल ही फिर आपके जो सुखों में रुकावटें उत्पन्न करने का काम करेगा। इस मंगल के कारण, छोटे भाई के कारण विवाद हो आपसे और आपस में झगड़े विवाद होने के कारण आपको परेशानी का सामना करना पड़े, जो सुख आपको मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाए। अगर मंगल ना होकर वहां पर और कोई, कोई अन्य कोई ग्रह है, जैसे मान लीजिए चंद्रमा है। अब चंद्रमा, चंद्रमा सौम्य ग्रह है, यह आपकी मानसिक स्थिति को दर्शाता है या आपकी माता को दर्शाता है। अब आप एक बात देखिए कि अगर ये चंद्रमा यहाँ पर शुभ अवस्था में बैठा है तो, तो आप समझिए कि आपको माता से सुख मिले, आपको अपने मन में आप कहीं ना कहीं प्रसन्नचित्त रहे, आपको सभी प्रकार की सुख सुविधा मन मुताबिक प्राप्त हो जाए। लेकिन चंद्रमा पीड़ित है तो किसी पापक ग्रह की दृष्टि में है, यहाँ नहीं तो नवमांश में पीड़ित है, तो आप देख पाएंगे कि ये चंद्रमा पीड़ित होकर के कहीं ना कहीं आपकी जो एक आपके सुख है उस सुखों में यही एक कहीं ना कहीं बाधा बनने का कार्य करेगा। आपको हो सकता है कोई मानसिक अशांति हो जाए, मानसिक रोग हो जाए, तो मानसिक रोग के कारण आप सुखों का भोग न कर पाए। हो सकता है अगर लग्न का कारक है लेकिन पीड़ित भी है तो आपको चीजें तो प्राप्त करवा दी इसने, जो भी आपको चाहिए था, सुख सुविधा की सभी वस्तुएं आपके पास ला करके रख दी, लेकिन आपको मानसिक रोग दे दिया। जैसे कई बार होता है कि व्यक्ति के पास होता तो सब है लेकिन शुक्र से चार घर आगे की स्थिति किसी प्रकार से खराब होती है तो व्यक्ति ने एकत्रित सब कर दिया लेकिन स्वयं उसका भोग नहीं कर पा रहा है, स्वयं उन सुखों का आनंद नहीं ले पा रहा है। तो चंद्रमा अगर है, चंद्रमा पीड़ित है तो आपको वो सुख नहीं मिल पाएगा। जिन जिन कारकों को चंद्रमा दर्शाता है उनसे ही परेशानी आएगी। मानसिक स्थिति, रोग या मैं कहूँ कि माता, इनसे आपको कहीं ना कहीं सुखों की प्राप्ति फिर नहीं हो पाएगी और यही आपके सुखों में एक बाधक तत्व के रूप में आपके सामने आएंगे। अन्य भी ग्रह हो तो आप अन्य ग्रह के कारक तत्वों को जानते हैं, उनको जोड़िए और आप ये देखिए कि वो आपके सुखों में लाभ दे रहे हैं, सुखों को बढ़ा रहे हैं या सुखों से आपको दूर कर रहे हैं। और दूर कर रहे हैं तो निश्चित उस ग्रह को बलवान करने पर कुछ अच्छा प्रभाव आपको प्राप्त हो सकता है। इसके अलावा आप ये देखिए कि शुक्र जहां बैठा है उससे दस घर आगे जो भाव आता है उसकी क्या स्थिति है। ये तो आप जानते हैं कि किसी भी भाव से चार घर आगे जो भी भाव बनता है वो उसके सुखों को दर्शाता है। मैंने आपको बताया था कि अगर कोई भी भाव का स्वामी अपने से चार घर आगे जाकर के बैठेगा तो वो उस भाव के प्रभाव को बढ़ाने का कार्य करेगा, उस भाव के सुखों को देने का आपको काम करेगा।
आप ये जो सूत्र है सभी वर्ग चार्ट में लगाते हैं कि सभी वर्ग चार्ट का चतुर्थ भाव जो है वो प्रमुख हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो उस वर्ग चार्ट का आपको सुख देने का काम करता है। आपने देखा कि नवमांश जो वैवाहिक जीवन की स्थिति दर्शाता है, अगर नवमांश का चतुर्थ भाव, चतुर्थ का स्वामी बलवान है तो ऐसे व्यक्ति को विवाह का सुख मिलता है। यही बात है ना? तो यही बात आपको देखना है कि जिस भी भाव से चार घर आगे शुक्र बैठा है, या दूसरे तरीके से शुक्र से जो भाव दसवां पड़ता है, उस भाव के जो भी सुख सुविधा है, ये देने का काम आपको शुक्र ही करता नजर आएगा। यानी शुक्र के कारण अगर शुक्र बलवान हुआ तो मतलब ऐसा नहीं कि बस जहाँ भी शुक्र बैठा उससे आपने दस घर आगे गिना और उस भाव के जो भी अच्छे बुरे जो भी प्रभाव है उसको शुक्र देने का काम कर देगा, ऐसा नहीं है। अगर शुक्र के मित्र भाव हुए, यानी शुक्र जहाँ बैठा उससे दस घर आगे शुक्र की मित्र राशि आई या वहाँ जो ग्रह बैठा है वो शुक्र का मित्र है, तो ऐसी अवस्था में शुक्र उसके प्रभाव को बढ़ाने का काम करेगा, उस ग्रह से उस भाव से जुड़ी जो सफलता है आपको वो देने का काम करेगा। जैसे मान लीजिए आप जानते हैं कि बारहवें भाव में जो शुक्र होता है उसको अति विशिष्ट कारक कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये यहाँ पर बैठ करके दूसरी दृष्टि के बारे में जो मैंने आपको बताया था उसके आधार पर लग्न को बलवान करता है। अगर मैं इसके अलावा अगर आपके लिए देखूं चौथी दृष्टि, तो चौथी दृष्टि मतलब ये मतलब चार घर आगे की बात करेंगे तो पराक्रम भाव यानी तीसरा भाव, यानी व्यक्ति की मेहनत उसे सफलता देने लग जाती है या उसे सुख देने लग जाती है। अगर तीसरे भाव की स्थिति अच्छी हो या तीसरे भाव का स्वामी अच्छा हो तो व्यक्ति अच्छी सफलता अर्जित कर लेता है। लेकिन इससे एक और प्रमुख बात है कि ये शुक्र यहाँ से बैठकर नवम भाव को बलवान करता है, क्योंकि नवम भाव से चार घर आगे होता है, तो नवम भाव को बल मिलने से व्यक्ति धार्मिक हो, भाग्य का अच्छा साथ मिले, ये सब बातें देखने को मिल जाती है। तो ये कहीं ना कहीं एक प्रमुख बात है जो शुक्र अपनी स्थिति के अनुसार बढ़ाता है। विशेषकर चतुर्थ भाव तो उसकी सुखों के लिए देखने के लिए, यानी आपको सुख मिलेगा या नहीं। चार घर आगे जैसे तीसरे भाव में अगर अच्छे ग्रह बैठे हैं तो उसको शुक्र के कारण आपको सुख मिलेगा, लेकिन ये शुक्र भाग्य भाव को तो बलवान करेगा। अब अगर मित्र की राशि हुई तो पूरी तरह बलवान करेगा और ये शुक्र ही आपको सौभाग्यशाली बना देगा। इसीलिए कहा जाता है कि कुंडली के बारहवें भाव में शुक्र हो तो व्यक्ति सौभाग्यशाली होता है। अब ये कारक लग्नों में हो, शुक्र का नवम भाव पर जो प्रभाव आ रहा है ये मित्रवत आए तो बहुत अच्छा परिणाम मिलता है और ये शुक्र जीवन के सभी सुखों को देने का काम करता है। अब जैसे बारहवें भाव पर हो तो ऐसे व्यक्ति के खर्च को बढ़ाने का काम करेगा, अपने सुखों पर, लग्जरी पर। मतलब शुक्र तीसरे भाव में हो तो बारहवें भाव को बल देगा तो लग्जरी पर, सुखों पर ये खर्च करवाने का काम करेगा। इसी प्रकार आप देखिए शुक्र किस भाव में है। यहाँ तक कि आप जानते हैं कि शुक्र को छठे के अलावा सभी भावों में अच्छा ही कहा जाता है। जैसे अष्टम में होता है तो पंचम की वृद्धि करता है, भाग्य की वृद्धि करता है आगे आगे वाले भाव की, तो ये सब स्थिति शुक्र देता है। और उसके कारण ये शुक्र की अवस्था आपको जीवन में सफलता और सुख दोनों देने का काम करती है। अगर शुक्र से चार घर आगे की स्थिति अच्छी है तो आपको ये अच्छा सुख देगा, जीवन में जो आनंद चाहिए वो आपको मिलेगा। अगर शुक्र से दस घर पीछे की, दस घर आगे की बात करेंगे तो वहां पर भी अगर जो भी भाव बना है शुक्र का मित्र हुआ तो शुक्र उस भाव को बढ़ाने का काम करेगा, उस भाव से आपको सफलता देने का काम करेगा और उस भाव को अपने जीवन में आप जोड़कर अच्छी सफलता अर्जित अवश्य कर सकते हैं। तो ये एक आसान सा विषय था शुक्र से जुड़ा। लगभग लगभग मैंने आपको शुक्र से जुड़ी जो जानकारी दी है, जिसमें शुक्र से दूसरे भाव की, सातवें भाव की, चौथे और दसवें भाव की जानकारी मैं आपको दे चुका हूं। अन्य भी ग्रहों की जानकारी मैं आपको आगे इसी श्रृंखला में देने वाला हूं। उन वीडियो को आप देखने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहे। किसी जन्म कुंडली के अध्ययन में मैं आपको इन सूत्रों को और मिला करके अच्छी तरह आपको फिर समझाने का प्रयास भी कर दूंगा कुंडली के आधार पर, तो आपके लिए और भी अच्छा रहेगा। बाकी उन वीडियो को अगर आप देखना चाहते हैं तो आप चैनल के साथ जुड़े रहे और अभी तक इस वीडियो को भी लाइक नहीं किया तो अवश्य कर दीजिए, अन्य तक शेयर भी कर दीजिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।